हेलो फैंस वेलकम तो गॉर चैनल कोडिंग का कीड़ा आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अंगुलर 7 के बारे में और साथ में प्रैक्टिकल करके देखेंगे जिससे की हमारा कॉंसेप्ट और भी क्लियर हो जाए तो सबसे पहले बात करते हैं जब हम एंगुलर स्टार् तो सबसे पहले संज़ लेता है है आप जो कर न ही जा रहे हो वह आपको शुश्छ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ।ो सबसे पहले पूरे प्रोसेस को हम समझ लेता है कि क्या होता है अभी नॉरमल अप्लिकेशन में जब हम PHP या.NET को यूज कर रहे होते हैं तो सबसे पहले आप कोई भी यूजर आता अपकी साइट पर और वो रिक्वेस्ट करता है तो वो सर्वर पर जाता है रिक्वेस्ट और जो भी आपने बनाया हुआ है मेकनीजम कि राउटिंग अगर MVC की यूज़ कर रहा है तो राउटिंग जो कंट्रूलर है वो वो किस तरीके से उसे रूट कर रहा है या पी एच्पी का है तो सबके लिए आपके पास फिजिकल फाइल होती है यहां से जाता है और फाइल को लेता है और फिर वो कि उसको रिस्पॉंड करता और वहां पर रेंडर करके वो डिस्पे कर देता है तो इस पूरे प्रोसेस में जब भी आप स्विच करते हो कि सपोस्पोंज आप हो और जैसे आप आप जाओगे जो भी पेज है आपका तो इस पेज से चाहिए अपने तो सरवर पर रिक्वेस्ट गई फिर इस पर क्लिक किया सरवर पर रिक्वेस्ट गई तो जब आपका ब्राउजर जो है वहां पर वह लोड करने के लिए घूंता सिंगल पेज अप्लिकेशन बनाने के लिए कि आपका पूरा अप्लिकेशन जो यहां से बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है वह एक ही पेज में हो और बार बार फीजिकल पाथ के लिए वह ढूंडना ना पड़े उसे और सारा कुछ जो भी इसमें आप करते हो वह सब कुछ अपको दियान रखनी होगी कि जब भी आप सेशन मेंटेन करना चाहते हो तो यह क्लाइन्ट साइड आप बना रहे हो सब कुछ सिंगल पेज अप्लिकेशन तो आपको क्या करना होगा कि आपको टोकन बेस करना होगा या अपने लोकल मशीन में सेशन को मैनेज करना होगा इसको समझ लेते हैं कि यह किस तरीके से काम करता है बहुत पहले आपने जब HTML आप कर रहे होगे तो आपने इंटर्नल रेफरेंसिंग के लिए कुछ टर्म सुने होंगे जब हम HTML बनाते थी और उसमें हमने होम, अबाउट अस दे दिया है और नीचे कोई ID ले रखी है अबाउट अस, होम की और यहां पर जो भी हम लिंक देते थे तो वो हैस से करके देते थे इंटर्नल रेफरेंसिंग इसको कहते है तो जब भी हम क्लिक करते थे तो यह वाला डिव जो पोर्शन है यह यहां पर ऊपर आ जाता था आप लोंने किया होगा अगर HTML में पहले यूज करते थे अपने किया होगा तो आपने पहले यह देखा होगा इस तरीके की कोडिंग हम करते थे सारा कुछ तो सेम यही और इसी को सिंगल पेज अप्लिकेशन कहते हैं कि सारा कुछ आपका एक ही में है और वो प्रोसेस इसी तर चल रहा है और सारा कुछ आप API से फ्रेच करके ला रहा है बट इसमें क्या किया है एंगुलर ने अब पूरा सब कुछ एक स्ट्रॉक्चर वे में कर दिया है अगर आप पहले एंगुलर.js की बात करोगे तो एंगुलर.js उतना इसमें कोई भी टाइप नहीं था आप जे क्वेरी यह जावा स्क्रिप्ट की तरह ही यूज करते थे बस उसमें क्या था कंट्रॉलर बना दिये गया थे ताकि छोड़ा सा स्ट्रॉक्चर तैयार किया था बट एंगुलर 7 में बहुत कुछ चेंज हो गया है और इसमें सब क स्ट्रॉक्चर हो गया है आप क्लासिस बना सकते हो इंटरफेस बनाते हो आप इसमें टाइप डिफाइंड करते हो तो सब कुछ है इसमें अंगुलर 7 क्या है कि उपर से देहने पर आपको जब आप स्टार्ट करनी सोचें तो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग लगता है बट एक बार आप स्टेप बाई स्टेप कर लोगे तो बहुत एजी है और बहुत ही फास्ट है आप SPA बना रहे हो सिंगल पेज अप्लिकेशन बना रहे हो और वहुत ही फटा-फट कुलता है बहुत ही अच्छा लहीं आपको इंटरफेस भी काफी अच्छा बना सकते हो उ आई अब देखते हैं एंगुलर 7 में आप क्या क्या आपको मिलेगा और आप क्या क्या कर सकते हो तो सबसे पहले यह SPA है ही और fully कंपोनेंट बेस है आपको इसमें टाइप स्क्रिप्ट मिलती है क्या है कि यह Microsoft का है और Microsoft और गूगल का क्योंकि पूरा जो पूर एंगुलर का बना हुआ है वह पूरा ही टाइप स्क्रिप्ट पर बना हुआ है नेक्स्ट है आपका CLI and NPM तो इसमें आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूबत नहीं है हम स्टेप बाइस्टेप सब कुछ करके देखेंगे बस आपको ध्यान रखना है SPA जो सिंगल पेज अप्लिकेशन आपका है कम्पोनेंट को आप अपने टर्म में मोड्यूल कह सेकते हो कि जैसे मुझे कोई लॉगिन का पेज बनाना है तो मैंने लॉगिन कम्पोनेंट बना दिया तो इसमें आपको तीन फाइल तीन फाइले मिलती है एक तो HTML दूसरा CSS की फाइल और नेक्स्ट जो होता है आपका वो टाइप स्कुर्प की फाइल जिसमें में आप कोडिंग करते हो जो टाइप स्कुर्प की होती है किस तरीके से किसी वैल्यू को सेट करना है और सारा कुछ HTML जो उसका template define करते हो और CSS जो उसकी styling तो यह सब कुछ आगे की वीडियो में हम करके देखेंगे next type script मैंने बता दिया है कि यह पूरा structured way में है इसको use करते है CLI जो है जिससे ही सब कुछ अब इंस्टॉल करते हो तो यह किस तरीके से install करते हैं basically क्या है कि command होती है इसकी CLI की command होती है जैसे कोई component generate करना है तो किस तरीके करोगे कोई application create करनी है तो किस तरीके से करोगे service इसमें कोई create करना है तो कैसे तो basically command है जैसे हम Windows के command को देखते हैं, तो सेम उसी तरह है, उसको एक दो बार हम करने लेंगे, तो हम सीख जाएंगे, और NPM जो है, Node Package Manager, तो ये, command लेंगे हैं, जिससे कि हम resource को get कर, अब यहां पर हम step by step करके देखेंगे, किस तरीके से हमें एक अप्लिकेशन को create करना है, जो मैं यहा तो सबसे पहले आपको NPM install करना होता है, Node Package Manager, जिसका link मैंने description में दे रखा है, next है, अब आपको CLI पर command चलानी है, CLI install करना है, और Angular Project create करना है, next क्या है, जब आप कर लोगे, तो ng build, और fourth है, ng serve, इसको हम देखेंगे, किस तरीके से use करना है, practical में, ng build जो है, पूरे application को जब आप कुछ भी change करते हो, उसको build करने के लिए, और ng serve जो करते हो, यह आपको एक local URL पे यह खोल के देता है, तो इसका default जो है, localhost 4200 होता है, तो आप localhost 4200 करोगे, तो आपने जो भी application build कर ही है, वो आपको आपर display हो जाएगी, तो चलिए practical करके देखेंगे, तो चलिए practical करके देखेंगे, तो उसके लिए क्या के steps follow करने होते हैं, जैसे कि जादा confusing ना हो आपके लिए, तो सबसे पहले NPM required होता है, जो node package manager है, तो उसके लिए हमें node.js जी होता है, तो सबसे पहले आप Google पे, node.js करोगे, इसके link मेंने description में दे रखा है, तो वहाँ से भी आप ले सकते हो, तो यहाँ पर click के है मैंने, आपको window के जो यह LTS में इसको लेना है, मैंने download कर रखा है, तो अब इसको में store करेंगे, आपको next next करना है, यह थोड़ा time लेगा installation में, तो मैं अभी इसको skip करता हूँ, तो अभी यह complete हो गया है, यहाँ पर, मैं finish करता हूँ, तो अभी हमने अपना node install कर लिया है, तो सबसे पहले हम check कर लें, कि successful install हो गया है, तो node-v करोगे, तो यह node का version बता देगा आपको, ठीक है, हमने node install कर लिया है, NPM होने पास आ चुका है, तो अब next करना है हमें, अपने application के लिए, कोई directory select करनी है, तो मैं इसे, अपने according change करता हूँ, तो कि आपके application की root directory होगी, अब यहाँ पर हम root directory में आ गए, अब यहाँ पर हमें angular की CLI को install करना है, तो उसके लिए जो command है, NPM install, globally, आइफन जी से globally होता है, then angular class CLI, यह थोड़ा time लेता है, क्योंकि सारे resource वहाँ से CLI को install कर रहा है, तो इसको भी हम skip करते है, यहाँ पर install हो गया है, तो अभी next process है, कि अपने application को create करना, तो उसके लिए command ng, जो यह बताता है कि यह angular की command है, CLI की command, angular CLI की, ng new, और आप अपने application का नाम दोगे, तो मैं कर दे रहा हूँ, ang install app, अब यह यहाँ पर पूसता है कि क्या आप routing चाहते हो, तो yes, routing तो चाहिए ही, और यहाँ पर पूसता है कि जो आपकी style sheet होगी, वो किस type क्योंगे, css, scss, तो आप simply css से select करो, यह भी सारे resource को वहाँ से fetch कर रहा है, तो थोड़ा time लेगा यह, कि बहुत सारी files होती है, तो अभी इसको skip करते है, यहाँ पर successfully installed हो गया है, application create हो गई है, तो अब हम यह directory को change करना होगा, क्योंकि जो हमारी application के directory है, उसके अंदर हम जाएंगे, तो cd, Angular, अब मैं अपने जो application ने उस directory में आ गया हूँ, तो अभी मेरो क्या करना है, ng serve करना है, क्योंकि बस हमें एक port अभी enable करना है, जो 4200 यह enable करता है, तो हम डिफॉल्ट वहाँ पे खूल के देखेंगे, कि application चल रही के नहीं, तो अब ng serve करोगे, तो यहाँ पर port open कर रहा है, तो यहाँ पर इसने port open कर दिया है, तो चलिए अब देखते हैं, कि यहाँ पर simply आपको local host, समझ जाओगे कि जब कुछ create करना है, तो किस किस जगह पर update करना है, कहाँ पर update करना है, उसको step by step करके देखेंगे, जैसे यह easily हमने पहले starting में समझा और step by step करके देखा है, वैसे इन सभी को करके देखेंगे, होग आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई तो like और subscribe जरूर करें, और comment करके बताएं कि अगर कुछ भी doubt रहता है आपका, तो आप comment जरूर करें, और next video को miss नहीं करें, क्योंकि इसमें हम step by step करके देखेंगे, समझेंगे कि folder structure क्या है, और जब हम कोई भी change करते हैं, तो उसका reflection कहां कहां होता है, और किस किस जगा पर हमें modification करनी होती है, thank you.